हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करते हैं Spice money बैंकिंग पॉइंट के बारे में। तो आज हम Spice money के Portal के Spice money Portal के व्यू को देखेंगे कि किस प्रकार से Spice money का Portal शो होता है और इसमें किस प्रकार से फीचर हमें मिलते हैं Spice money यदि अधिकारी आईडी हम बनवाते हैं Spice money की तो। तो सबसे पहले हम Spice money की आईडी लॉगिन कर लेते हैं, मेरे पास पहले से बनी हुई है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही हम Spice money की आईडी लॉगिन करते हैं तो इस प्रकार से हमको इंटरफेस शो होता है। देखिए यहाँ इंटरफेस शो होगा इस प्रकार से। तो यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सारे ऑप्शन, अलग-अलग ऑप्शन अलग-अलग वर्क के लिए है। इसमें बहुत ही अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं आपको। यहाँ हम AEPS विड्रॉल देखेंगे, AEPS विड्रॉल और इस, इसी के साथ साथ और भी हम क्या वर्क कर सकते हैं इस आईडी के अंदर। तो AEPS विड्रॉल पे क्लिक किया हमने और यहाँ से जैसे ही AEPS विड्रॉल पे क्लिक करते हैं तो आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे यदि हम AEPS विड्रॉल करते हैं किसी के भी आधार कार्ड से तो यहाँ सबसे पहले हमें बैंक सेलेक्ट करना होता है, फिर उसका आधार नंबर सेलेक्ट करना होता है। जैसे ही हम यहाँ आधार कार्ड नंबर डालते हैं उसके बाद हमें मोबाइल नंबर डालना होता है कस्टमर का, उसके बाद enter amount, then fingerprint capture करना होता है। जैसे ही यहाँ हम फिंगरप्रिंट कैप्चर करते हैं तो कस्टमर के अकाउंट से अमाउंट कट करके हमारे वॉलेट में आ जाता है Spice money के। तो ये था AEPS विड्रॉल। आप यहाँ आप यहाँ second option move to fund का है, मूव टू फंड का ऑप्शन है। ठीक है, ये है बैलेंसिंग क्वारी। बैलेंसिंग क्वारी भी हम कर सकते हैं, डिपॉजिट भी कर सकते हैं। ओके, फिर आप देख सकते हैं ऊपर मूव टू फंड का ऑप्शन है, यहाँ से हम अपने अमाउंट को बैंक में मूव कर सकते हैं। ये हिस्टोरी यहाँ से चेक कर सकते हैं हम। ये आगे कमीशन स्लैब, फोर टाइप के कमीशन स्लैब है यहाँ पे, बहुत ही शानदार। अलग-अलग ट्रांजैक्शन के लिए अलग-अलग कमीशन स्लैब सेलेक्ट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर सकते हैं हम लोग। इसके बाद, बाद एक ऑप्शन है हेल्प वीडियो। यदि किसी भी चीज़ को समझना है तो वहाँ पे हेल्प वीडियो का ऑप्शन है, यहाँ से हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये थे आपके सारे ऑप्शन। आई होप कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। Thank you very much.